Delhi high court में हाल ही में एक याचिका दायर की गई, जिसमें ऐतिहासिक jama masjid को एक संरक्षित इमारत घोषित करने की मांग की गई। अदालत ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ASI के रुख को संज्ञान लेते हुए मस्जिद को संरक्षित स्मारक घोषित करने में असमर्थता जताई और मामले की सुनवाई को फिलहाल स्थगित कर दिया। ASI ने कोर्ट में अपने हल्फनामे में यह स्पष्ट किया कि अगर jama masjid को संरक्षित स्मारक घोषित किया जाता है तो इससे मस्जिद और इसके आसपास के क्षेत्र में कई नियम लागू होंगे, जिनसे धार्मिक और स्थानीय गतिविधियों पर असर पड़ेगा। ASI के अनुसार संरक्षित स्मारक घोषित करने पर मस्जिद के 100 मीटर के दायरे में निर्माण पर पूरी तरह पाबंदी लग जाएगी और 200 मीटर के भीतर कोई भी निर्माण कार्य सरकारी अनुमति के बिना नहीं किया जा सकेगा। इससे मस्जिद के प्रबंधन में भी बदलाव आ सकता है, क्योंकि वर्तमान में यह दिल्ली वक्फ बोर्ड के अंतर्गत आता है। अगर यह स्मारक संरक्षित घोषित होती है तो इसका नियंत्रण वक्फ बोर्ड से हटकर सरकार के हाथ में आ जाएगा। जब किसी इमारत को संरक्षित स्मारक घोषित किया जाता है तो उसे ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, वास्तुशिल्पीय और पुरातत्वीय दृष्टि से महत्वपूर्ण माना जाता है। इससे यह सुनिश्चित किया जाता है कि इस धरोहर की देखरेख, मरम्मत और संरक्षण का कार्य सरकार के द्वारा किया जाएगा। इसके साथ ही स्मारक में कोई भी छेड़छाड़, निर्माण या बाहरी बदलाव करना सख्त मना होता है। ASI के दिशा निर्देशों के अनुसार संरक्षित स्मारकों को किसी भी तरह का नुकसान पहुंचाना, उस पर लिखावट करना या उसके आसपास के क्षेत्र में संरचना बनाना कानूनी दंडनीय अपराध है, जिसमें 3 महीने तक की जेल या 5,000 रुपये का जुर्माना भी लग सकता है। संरक्षित स्मारकों में शूटिंग और अन्य गतिविधियों के नियम क्या है, ये भी एक बार समझ लेते हैं। संरक्षित स्मारकों में फिल्म और वीडियो शूटिंग के लिए ASI से विशेष अनुमति लेना अनिवार्य हो जाता है। इस अनुमति के तहत कुछ विशेष शर्तें होती हैं। फिल्मिंग लाइसेंस एक फिक्स समय के लिए मान्य होता है और लाइसेंस में तय शर्तों का पालन करना होता है। क्षेत्रीय नियम, शूटिंग के दौरान स्मारक के लॉन, गार्डन या दीवारों को कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। जनरेटर को स्मारक से दूर रखना अनिवार्य है। वहीं वीडियो निर्माण की बात की जाए तो संरक्षित स्मारक के अंदर वीडियो बनाना प्रतिबंधित होता है, लेकिन बाहरी हिस्से से वीडियो बना सकते हैं, वह बिना किसी व्यावसायिक उद्देश्य के। धार्मिक रीति रिवाजों का पालन, स्मारकों में धार्मिक रीति रिवाजों या परंपराओं का पालन करना अनिवार्य होता है और कोई भी गतिविधि स्मारक की धार्मिकता या ऐतिहासिकता का अपमान नहीं कर सकती। संरक्षित स्मारकों के अंदर पार्टी, मीटिंग या किसी अन्य फंक्शन का आयोजन मना होता है, लेकिन विशेष अनुमति के साथ इसे आयोजित किया जा सकता है। धार्मिक अनुष्ठानों और त्योहारों को मनाने के लिए विशेष अनुमति की आवश्यकता नहीं होती है। केवल पूजा या धार्मिक कार्यक्रमों को ही छूट दी गई है ताकि परंपराओं का सम्मान बना रहे। किसी इमारत को संरक्षित स्मारक घोषित करने की प्रक्रिया का उद्देश्य देश की सांस्कृतिक धरोहरों की सुरक्षा है। जब सरकार को लगता है कि कोई इमारत ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है तो वह एक सार्वजनिक नोटिस जारी करती है। यह नोटिस अखबारों और इमारतों के आसपास लगाया जाता है ताकि लोग अपनी राय और आपत्ति दर्ज कर सके।
2 महीने तक आपत्तियों को प्राप्त करने के बाद सरकार उनका आकलन करती है। इसके बाद यदि कोई ठोस आपत्ति नहीं होती तो सरकार अंतिम निर्णय लेकर इस इमारत को संरक्षित स्मारक घोषित कर देती है। इसके बाद उस इमारत की जिम्मेदारी पूरी तरह से सरकार की हो जाती है और उसके साथ ही किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ कानून अपराध बन जाता है। संरक्षित स्मारकों का नेशनल इंपॉर्टेंस क्या है, ये भी एक बार समझते हैं। भारत में संरक्षित स्मारक राष्ट्रीय महत्व के होते हैं और उन्हें कैटेगरी ए और कैटेगरी बी में बांटा गया है। कैटेगरी ए यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर घोषित किए गए स्मारक इस कैटेगरी में आते हैं। कैटेगरी बी अन्य स्मारक जिनमें प्रवेश शुल्क लगता है। कुछ स्मारकों के खुलने का समय पूर्व निर्धारित होता है, जबकि अन्य सूर्योदय से सूर्यास्त तक खुले रहते हैं। इस प्रकार jama masjid को संरक्षित स्मारक घोषित करने का निर्णय स्थानीय प्रबंधन और परंपराओं पर सीधा असर डाल सकता है। इसलिए एएसआई और सरकार दोनों इस मामले को गंभीरता से विचार कर रहे हैं ताकि धार्मिक और सांस्कृतिक धरोहरों का सम्मान बना रहे। आपको क्या लगता है कि jama masjid को संरक्षित करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें सहारा समय का समय डिजिटल।